हालो बच्चों आज हम लुक करने वाले मैटेरियल के कुछ लेटेस्ट कोश्चन है उन्हें हम करने वाले इनका नाम जैसे बीक्यू था पीवाई क्यू था लेटेस्ट कोश्चन का नाम है यह बहुत इंपोर्टेंट कोश्चन है तो इन्हें मैंने से बना कर ही जाना है इनमें से कोई भी कोश्चन कभी वी एक्जाम में तो ही आ सकता है तो एल क्यू है हमारे पास एल क्यू वन मैटेरियल का HBL Limited produces product M विच है जग quarterly demand of 20,000 units यानि annual demand हो गई product M की 80,000 units Each product requires 3 kg and 4 kg of material X and Y तो अभी तक हमारे पास जो कोश्चन थे उनमें कोई एक material होता था इसके अंदर दो material है Material X is supplied by a local supplier and can be procured at factory stores at any time Hence no need to keep inventory for material X तो material X आपने ये फोन मिला है Hello हाँ supply Y साब समान बेट हो और तुरंत आद एक गंटे में समान आपके पास आजएगा इसका stock maintain करने की आपको कोई जरुद नहीं जब factory में जितना चाहिए उतना आपने मंगवा लिया Material Y is not locally available It requires to be purchased from other state in specially designed truck container with a capacity of 10 tons 10 tons का मतलब हुआ 10,000 kg एक ton में 1,000 kg तो ये दूसरे state समंगवाना पड़ेगा इसमें आपका आने जाने में टाइम लगेगा और इस टोक आपको maintain करना पड़ेगा The cost and other information related with the material are as given below Material X, Material Y purchase price per kg excluding GST 14640 rate of GST 18% 18% freight per trip fixed irrespective of quantity यहाँ तो कोई freight है ही नहीं रीजन freight ना होने का रीजन क्योंकि हम कहीं से मंगवाएंगे नहीं local supplier से पड़ोस के पड़ोस आजएगा लेकिन इस पर आपके 28,000 लगेंगे और 28,000 में आपका कितना आ जाएगा 10,000 kg आप एक कंटेनर में मंगवा सकते हैं Loss of material in transit Material X का कोई loss नहीं है Material Y का 2% loss होगा on purchase quantity तो अगर purchase quantity 100 है तो 2 units आपकी रास्ते में खराब हो जाएगी 98 मिलेंगी Loss in process on purchase quantity दोनों को purchase quantity से लिंक करा तो अगर आपने 100 purchase की तो यहां तो 4% loss होगा आपको 96 मिल जाएगी अगर आपने 100 purchase की तो 100 में से 2 रास्ते में टूट जाएगी और 5 आपकी process में चली जाएगी यानि आपको 100 में से सिर्फ 93 units ये किलोग्राम ही receive होगा The company has to pay 15% per annum to bank for cash credit facility यह हमारी carrying cost के काम आजेगा interest rate की तरह input credit is available on GST paid on material तो input credit अगर आपके पास available है तो GST हमारी cost नहीं बनेगा क्योंकि जितना हम पीछे देंगे उतना हमें आगे से input मिल जाएगा calculate cost per kilogram of material x and y calculate EOQ for both the material तो पहले हमें cost per kg x और y की निकाल भी है आजाएगे LQ 1 देखो जब आपको material की cost निकाल भी है पहले हमें यह देखना पड़ेगा कि आखिर हमें material purchase कितना करना है हमारा material consumption में कितना आएगा तो सबसे पहले हमें calculation करनी पड़ेगी कि आखिर हमें material purchase करना कितना है working note 1 calculation of quantity of material to be purchased दो material है X and Y particulars X Y कितना खरीदना है इसके लिए पहले आपको देखना होगा कि आखिर production कितना होना है तो 80,000 units की finish source की demand है annual production of product M 20,000 units multiply by 4 quarters 80,000 units okay question ने बताया कि material कितना लगेगा raw material required to produce 1 unit of M तो X लगेगा आपका 3 kg और Y लगेगा 4 kg 3 kg 4 kg okay raw material consumed और yield to be consumed और yield 240 320 इतना material तो consumption के लिए चाहिए अब खरीदना कितना पड़ेगा तो loss हो रहे हैं दो एक loss तो हो रहा है loss in transit loss in transit है पहले वाले पर 0 दूसरे वाले पर 2% of purchase quantity है तो ये तो consumption है purchase कितना करेंगे बहुत simple देखे 100 खरीद हो गए तो 2 और 5 ये खतम हो जाने है loss में आपको 93 मिलेगा इसका मतलब ये 93 को represent कर रहा है 3,20,000 93 को represent कर रहा है और loss हो जाएगा रास्ते में 2 320 डिवाइड वाई 93 मल्टिप्लाई वाई 2 6,8,8 राउंड ओफ लिख राउंड 2 पॉइंट सम्थिंग आ रहा है तो राउंड ओफ करके लिख राउंड ठीक है ये हमारा loss इन ट्रांजेट हो गया एक loss और हो रहा है आपका लोस इन प्रोसेस एड लोस इन प्रोसेस प्रोसेस के अंदर लोस हो रहा है एक्स का 4 परसेंट इसका मतलब जो भी आप खरीदोगे उसमें 4 परसेंट लोस हो गया होगा 96 बचेगा तो ये जो 2,40,000 किलोग्राम है ये रिप्रेजेंट कर रहा है 96 को 4 loss हो गया और जो 3,20,000 है वो रिप्रेजेंट कर रहा है 93 को loss 5 होगा इन प्रोसेस 240 डिवाइड वाइ 96 मल्टिप्लाइवाइ 4 10,000 320 डिवाइड वाइ 93 थे multiply by 5 17204 ओके अब हमें खरीदना कितना पड़ेगा material quantity to be purchased ये खरीदना पड़ेगा टू लेक 50,000 किलोग्राम और ये खरीदना पड़ेगा 344-086 किलोग्राम ओके जैसे आप लोग को याद रहे for students material x partial %100 लोस इन transit 0 लोस इन process 4 consumed 96 मैटेरियल वाई पर्चेज वन हंड़ेड लोसें ट्रांजिट टू लोसें प्रॉसेस फाइव कंजियूम्ड नाइन्टी थ्री यह आप लोग के लिए यह एग्जाम में आपको दिखाने की ज़रत नहीं है तो आप अगर हंड़ेड खरी देंगे तो 96 से यूज़ हो पाएगा अब हमें यूज़ करना है 240 तो पर्चेज कितना करना पड़ेगा सेम ऐसे ही अगर आप 100 पर्चेज करेंगे तो 93 कंज्यूम होगा तो अगर कंज्यूम 320 करना है तो पर्चेज कितना करना पड़ेगा हमने निकाल लिया कि आखिर मैटेरियल की कितनी कॉंटिटी हमें पर्चेज करनी पड़ेगी अब वो कॉंटिटी हमारे पास एबलेवल है कॉस्टिन की रिक्वार्मेंट नमबर वन कैल्कुलेट पर केजी अफ मैटेरियल एक्स अन वाई आज़ेगे रिक्वार्मेंट नमबर वन स्टेट्मेंट शोइंग कोस्ट पर किलोग्राम अफ मैटेरियल एक्स एंड वाई मैटेरियल एक्स मैटेरियल वाई पर्टिकुलर्स सबसे पहले पर्चेज कॉंटिटी तो हमें कितना खरीदना पड़ेगा जी अभी निकाला है हमने 2,500,000 किलोग्राम 3,44,086 किलोग्राम पर्चेज कोस्ट अट टी रेत ओव रुपीज पर्टिक पर्टिकुलोग्राम पर किलोग्राम 250 इंटो 140 3 करोर 50 लेक्स 344 086 इंटो 640 22 करोर 2,15,040 ओके यह पर्चेट प्राइस आ गया GST का input credit एब लेवल है तो उसे दिखाने की ज़रत नहीं है और क्या लगेगा रास्ते का freight freight इस पर नहीं है दूसरे वाले पर लगेगा तो freight हमें खरीदना कितना है 344 086 किलोग्राम खरीदना है एक वार में 10,000 किलोग्राम साएगा 10 तन की capacity है एक वार के ट्रक के पैसे ले रहे हैं 28,000 रुपे 344 086 डिवाइड वाइ 10,000 तो हमारे हो गए 34.4 कंटेनर आप राउंड ओफ 35 कंटेनर्स ही कर सकते हो और 34.4 भी कर सकते हो क्योंकि हम 344,000 कि जएगे सीधे 3,500,000 किलोग्राम मंगवा लेगे बाकी का closing stock में हमारे पास रह जाएगा तो जो freight के charge है वो भी उसे में involved हो जाएगे तो 34.4086 मल्टिप्लाई वाइ 28,000 हमारी cost आई 9,6 3,4 4,1 9,63,441 ओके ये हमारे पास हो गई purchase cost including freight और कोई रास्ते का खर्चा वगेरा नहीं बताया टोटल cost 3 करोर 50,000 22,02,150,040 9,63,441 2,2,1,1,7,8 4,8,1 ओके अब वो 250 में से आपका 10,000 तो लोस हो जाएगा हमें मिलेगा कितना 240 divided by effective quantity जी 240 किलोग्राम यू जोगा जो 10,000 किलोग्राम लोस हो गया नॉर्मल लोस है निल पे वैल्यूट हो जाएगा वो निल पे चला गया इतने रुपे हमने 240 के लिए दिये और यहाँ पर हमारे पास 320 बाकी का लोस प्रोसेस में और रास्ते में हो जाएगा कोस्ट पर किलोग्राम हमारे पास आ जाएगी कोस्ट पर किलोग्राम लो जी कोस्ट पर किजी आ गड़ी 145.83 691.18 यह हमारे पास पास पार्ट वन खतम हो गया तो दो मैटेरियल का कोश्ञ इसके अंदर इन्होंने EOQ भी involved किया है और साथ में GST बगरा लगा कर material के price लगा दिये तो material issue pricing और EOQ का mix question हो गया है अच्छा question बनाया है Question की requirement number 2 Calculate economic order quantity for both the material Economic order quantity under root 2 A or divided by C Material X to multiply by यहाँ A में A का मतलब है Annual requirement of raw material to be purchased जितना purchase के अब वो लिखना है यानि 2,50,000 kg ordering cost 0 जी 0 क्यों क्यों क्योंकि हम तो पड़ोस में से मंगवारे है इस तो क्मेंटेन नहीं करते हैं तो EOQ का कोई question ही नहीं है यानि जब आपको available हो जाए goods जब भी कहा जाए उसी time पर तो आपको इस टोक मेंटेन की जड़रोती नहीं जब आप स्टोक मेंटेन नहीं करोगे तो EOQ भी ज़रोती है मुझे 5000 kg चाहिए आज फैक्के मैं कौन कर दूगा 5000 kg बेदो खल 10,000 चाहिए 10,000 बेदो question ने कहा हम इस टोक मेंटेन नहीं करेंगे तो यहाँ पर कोई EOQ आपका निकल कर ही नहीं आपाएगा multiply by 15% 0 जी कोई EOQ नहीं है material Y material Y के लिए आपके पास EOQ है 2 multiply by 3 4 4 0 8 6 multiply by ordering cost 28,000 carrying cost 6 91.18 multiply by 15% 3 4 4 0 8 6 multiply by 28,000 and 6 9 1 0.18 into 15% 1 0 3 6 7 1 0 3 0 6 7 under root 1 3 6 3 2.84 kg यह हमारे पास EOQ निकल कर आगे question पूरा खतम कितने नमबर में आ सकता है मेरे इसाब से 5 नमबर की इसकी बर्द बनती है not GST do not form part of material cost when ITC is available question number 1 खतम question number 2 आईए simple simple से question है कुछ खास नहीं है कोई छोटा मोटा change है तो वो यहाँ पर दिख जाएगा आपको अर्नावू limited manufacturing manufacturer product X which requires two raw material A and B दो material का कोशन इन रेशो ओफ 1 इस्टो 4 यानि A अगर 1 kg है तो B 4 kg लगेगा ओके the sales department had estimated a demand of 5 lakh units for the product for the year to produce one unit of finished product four unit of material A is required अब देखे one unit of finished goods इसमें दो material लगने एक A और एक B A कितना लगना है 4 units और इन दोनों की बीच का रेशो है 1 is to 4 इसका मतलब यह 16 units लगेगा तो 1 is to 4 उपर देने का region था कि अगर material A की 4 units लगेगी तो material B की 16 units लगेगी ठीक है stock position at the beginning of the year is given law stock दे लिए जो product है उसका 12,000 unit और A और B का 24 और 52,000 units तो place an order the company has to spend 15,000 ordering cost होगी company is financing its working capital using a bank rated 13% per annum यह आपकी carrying cost में काम आएगा product X is sold 1040 per unit तो कितने में बिखता है वो is relevant होता है A and B purchase at 150 and 200 respectively compute economic order quantity first if purchase order for both material is placed separately अगर हम दोनों को अलग अलग खरीदते हैं तो दोनों का EOQ निकाल लिए फिर कह रहे हैं if purchase order for both material is not placed separately यानि अगर दोनों material को एक साथ ही मंगवाते हैं हम एक ही truck में तो फिर EOQ निकाल लिए तो पहले हम अगर separate separate निकाला जाएगा उसकी calculation करते हैं L2 देखेगा question की requirement number 1 calculation of EOQ if purchase order for both the material is placed separately okay EOQ का formula लिग दीजिए 2AO divide by C under root material A separate निकालेगा material B separate निकालेगा okay 2 multiply by 2 multiply by मुझे ordering cost मालूम है carrying cost भी निकल जाएगी लेकिन annual requirement नहीं पता annual requirement अभी हमें निकालनी पड़ी आसान है 2 multiply by देखेंगे 15,000 ordering cost carrying cost इसका purchase price है 150 और 13% है rate of interest multiply by 15,000 और आपका इसका price है 200 इंटो 13% ठीक है अब हमारे पास आजियाएगा working note calculation of annual requirement of material A and B to be purchased आपको बड़ा सिम्पल सा है सबसे पहले देखो कि आखिर हमें जो product X है वो कितना बनाना है तो annual production of product X बड़ा सिम्पल है product X की sale दी हुई है plus closing stock कितना रखना है आपको minus कोई opening stock है क्या बाकी question में opening closing stock नहीं होते तो सिम्पल होता है जितनी sale है उतना ही बनाना पड़ेगा तो जी हमें 5 lakh units बनानी है अच्छा और closing stock कितना रखना है कुछ नहीं बताया तो 0 मानेंगे opening stock कितना है opening stock हमारे पास इसका दिया हुआ है 12,000 units ओके तो भाईया 5 lakh बेचना है 12,000 रखना है तो बनाना पड़ेगा 488,000 units तो आपको 488,000 units इसकी बनानी पड़ेगा ठीक है अब 488,000 units बनाने के लिए material A और B की जोड़त पड़ेगी ओके जी consumption या requirement of materials per annum material A material B देखे 4 lakh 88,000 units finish goods की अगर आपको बनानी है तो material A per unit कितना लगता है 4 question ने बोला है to produce one unit of to produce one unit of finished product 4 units of age required 4 unit हमें A की चाहिए अच्छा A और B किस ratio में लगते हैं 1 is to 4 तो इसका मतलब अगर ये 4 unit है तो ये 16 unit होगा आ जाएए तो भाईया इसकी लगेंगी 4 unit और इसकी लगेंगी 16 unit तो इतना material पूरे साल में हमें consumption के लिए चाहिए होगा 488 into 4 19,52,000 units of A and 16 78,8,000 units of B ठीक है question में अगर opening closing stock न होते हैं तो ये हमारा EOQ का A बन जाता है question में opening closing stock है इसका मतलब consumption different होगी और purchase different और EOQ निकलता है हमारा purchase के basis पर annual purchase of materials material A material B purchase का formula बड़ा simple था है आप लोगों ने foundation में पढ़ा हुआ है देखे consumption का formula क्या होता है opening stock plus purchase minus closing stock purchase का formula क्या होगा consumption ये minus आप लाप लाप हो जाएगा plus closing stock opening stock माइनस में लिए है तो consumption plus closing stock minus opening stock यहां mention कर देता हूँ में पर्चेज इक्वस टू पर्चेज इक्वस टू अब आपको मालूम है कंजम्शन 1952 7808 closing stock कितना है जी पता ही नहीं तो जीरो मानेंगे opening stock कितना है जी given है opening stock है 24,000 units and 52,000 units okay 1952 plus 0 minus 24,000 19,28,000 units of A and 7808 77,56,000 units of B ठीक है 19,28 और 77,56 आ गया अच्छी वर्क है question ने पहले आपको बताया है कि जो main product है उसकी sale कितनी होगी उससे हमने निकाला कि वो production कितना करना पड़ेगा opening stock घटा दी उसमें से फिर हमने निकाल ली purchase purchase के लिए पहले consumption calculate करी question के अंदर material B का नहीं बताया था एक hint दिया था कि 1-2-4 और के ratio में लगते हैं A की 4 unit तो B की 16 unit पढ़ी है question अच्छा question है 19,28 2 into 1958 into 15,000 divided by 150 divided by 1,3 under root 54,462 units okay 2 into 7,756,000 into 15,000 divided by 200 divided by 1,3 under root 94,600 units okay यह हमारा part 1 खतम हो गया 54,462 इसकी और 94,600 दूसरे वाले की अगर हम separate separate order देते हैं तो separate order में क्या है दो अलग-अलग supplier है जैसे Mr. Z और Mr. Y तो Mr. Z को बोल दिया A बेज़ दो Mr. Y को बोल दिया B बेज़ दो अब हमारे पास है कि अगर हम दोनों का order एक साथ देते हैं तो क्या होगा दोनों का order एक साथ देने मिक है एक बार phone करेंगे एक ही बंदा दोनों material को भेज़ेगा एक ही truck के अंदर material लगकर आया करेंगे तो annual requirement एक साथ इसकी fulfill किया जाएगी ROQ इसका EOQ एक साथ चला करेगा सेके देखे लो बढ़िया ही है EOQ if purchase order for the both materials is not placed separately okay EOQ 2A O divide by C उपर formula लिखा हुआ है नीचे ना भी लिखें तो चलेगा अब दोनों material कभी है एक साथ order है separate नहीं है 2 multiply by अब annual requirement क्या होगी दोनों add हो जाएगे दोनों A की साथ consider होंगे 1928 यह आ गया प्लस 7756 यह आ गया जी ordering cost 15,000 आपके दिमाग में आ सकता है सर्दो ट्रक आएंगे ट्रक एक ही आएगा अब एक ट्रक के अंदर ही दो material आएगे divided by 13% off यह off में दिखकत है क्या आखिर हम price कितना ने अब देखिए एक material है 150 एक material है 200 के rates है तो 150 और 200 का मैं average निकाल दूँ 175 लेकिन quantity दोनों की अलग अलग है तो quantity अलग अलग है तो price आपको separate लेना पड़ेगा अब जड़ा देखिए price के लिए आपको निकालना पड़ेगा average price 19,28,000 units आपकी आती है 150 के rates से और 77,56,000 units B की आती है आपकी 200 के rates से 19,28 plus 77,56 9,684 190,04 तो इसका price हो गया average 190 इसका मतलब जो हमारे truck में समान है कुछ समान 150 के है कुछ समान 200 के है जो 200 वाले समान है वो जादा है तो weighted average 190 आ गया अब हमारे पास 19,28,77,56 multiply by 2 multiply by 15,000 divided by 24,000 under load 1,08,452 units हम एक बार में मगवाएंगे यह combined है इसमें material A भी है और इसमें material B भी है separate अगर देखना हो कि material A कितना है और B कितना है A और material B यानि A की truck में दोनों एक साथ order दिये गए हैं दोनों अलग-अलग कितने हैं तो 108,452 108,452 यह total हमारी एक बार का load है और हमारे पूरे साल के load कितने हैं पूरे साल का load है 19,28 प्लस 77,56 19,28 and 77,56 A का हिस्सा कितना है total में से 19,28 पूरे साल में और इसका हिस्सा 77,56 पूरे साल में तो आपके पास पूरे साल में कितना समान आना हैं पूरे साल में हमारे पास समान आना है 96,084 इतना समान आना है इसमें से कुछ A है कुछ B है A है 19,28,000 और B है 77,56,000 तो अब एक लोट आया है इस पूरे समान में से 1,08,452 का तो इसमें से A और B कितने कितने होंगे तो A और B इन दोनों के रेशों में आ जाएंगे तो हमारा A कितना आ रहा है 108,452 डिवाइड बाई 96,84 मल्टिप्लाई बाई 19,28 इसमें A होगा हमारे पास 21,592 योनिट्स ओके और B होगा 86,860 योनिट्स तो अगर हम कम्बाइन ओर दें तो हमारे पास हम ट्रक के अंदर ओर देंगे और ट्रक में हमारा समान कितना आएगा ट्रक में हमारा समान आएगा टोटल 1,8452 योनिट्स जिसमें से 21,592 योनिट्स एक होगी और 86,860 योनिट्स आपके पास B की होगी बहुत बढ़ी है कोशन है 10 मार्क्स की वर्थ ये रखता है बहुत अच्छा कोशन है L3 थर्ड कोशन हमारे पास यो है ये इन्होंने क्या किया है थर्ड कोशन के अंदर स्टोर लेजर भी है आरो क्यू, आरो एल, इन्वेंट्री टर्न ओवर बहुत सारी चीज़ें तो 10 मार्क्स की वर्थ का कोशन है बहुत ही बड़े कोशन है, ध्यान से देखेगा आज आएगे L3 अरनव इलेक्ट्रोनिक्स मैनिफेक्ट्चर इलेक्ट्रोनिक होम अप्लाइंसे इड फोलोज वेटिड एवरेज मेथड फोर इन्वेंट्री वेलिएशन अच्छ है फोलोइंग आर्दर डेटा ओफ कॉम्पोनेंट एक्स पर्टिकुलर्स यूनिट रेट पर यूनिट यहाँ पर अब हमें दिया गया है कुछ डेट्स है इसमें लिखा हुआ है पर्चेज ओर्डर 008 पर्चेज ओर्डर 009 10,000 यूनिट का ओर्डर है पर्चेज ओर्डर का मतलब है कि हमने आज सामने वाले को ओर्डर दे लिया कि भई समान भेज़ जो यानि आज हमने बंदे को फोन कर लिया कि हेलो भाई साथ समान भेज़ जीज़े इसके बाद में जड़ा देखिए एक टर्म लिखी हुई है GRN, MRN ओके ये क्या है GRN होता है Goods Received Note यानि किस दिन हमें समान मिल गया ये वो डेट है MRN का मतलब है Material Return Note यानि हमने Material वापिस कर दिया इनके वारे में Question ने बता भी दिया GRN का मतलब है Goods Received Note MRN का मतलब है Material Return Note ठीक है अब जड़ा देखिए ये जो समान के order यहां पर हुए है मैं आपको बता दूँ समान यहां पर नहीं मिला है जैसे 8 नंबर का purchase order था 15 तारिक को तो basically वो stored लेजर में 5 तारिक को आएगा जब actual में receive हुआ है तो actual में receive हुआ है ये 5 तारिक को अच्छा 9 नंबर का कब receive हुआ है ये तेहरा तारिक को receive हुआ है इसके बाद में fail purchase order ये आगे 10 ये कब receive हुआ है जी ये purchase तारिक को receive हुआ है तो stored लेजर में वो date लिखी जाएगी जिस दिन आपका समान receive हुआ है अब question की requirement देखे क्या क्या है बहुत बढ़िया question है question की requirement है आपको इस question के अंदर ROL निकालना है maximum stock level, minimum stock level store laser बनानी है और कितने component आपने use किये हैं वो बताना है closing stock की value बतानी है inventory turnover ratio बताना है तो इसमें हमें ये सारी चीजों की जुरत पड़ेगी तो ROL, maximum stock level और minimum stock level पहले इनका formula लिख देते हैं formula लिखने के बाद जो जो चीजों की जुरत पड़ेगी वो हम इसमें से उठा लेंगे कोई safety stock नहीं है तो ROL आपके पास आजाएगा maximum consumption, maximum lead time आजाएगे सबसे पहले formula लिखते हैं first reorder level maximum consumption maximum maximum lead time यहां इसकी calculation आजाएगी यहां इसका answer लिख देंगे B maximum stock level पूछ रहे maximum stock level equals to ROL plus ROQ minus minimum consumption minimum lead time यहां पर हमारे पास इसकी calculation आजाएगी यह answer आजाएगा C minimum stock level minimum stock level में हमें चाहिए ROL minus average consumption multiply by average lead time okay अब मज़ेदार बाद इस question में जवाब जाकर देखेंगे ना तो lead time दिया हुआ है working out इस question के अंदर ना कहीं पर lead time है बस सीधे देखो यह store ledger दिये और इसके बाद में सीधे दे दिया कि यह सब चीजें calculate करो बहुत खूसूरत question है इसके अंदर सारी चीजे आपको ढून ढून कर निकालने है question किस तरीके से किया जाएगा एक एक चीज को ढूनना चालू करते है कि आखिर यह बही चल किया रहा है आईए working notes से आपको समझ में आना चालू हुगा कि आखिर इस question के अंदर game examiner ने किया किया है बहुत बढ़िया question design किया है बनाने वाले ने देखेगा सबसे पहले आपके पास R.O.L. पूछा है जिसमें maximum usage और maximum lead time चाहिए तो एक तो हमें consumption की जड़रत है एक हमें lead time की जड़रत है अच्छा maximum consumption maximum lead time के बाद calculation of consumption rate आपको यहाँ पर consumption लिखनी होंगी कि किस किस दिन कौन कौन सी consumption हुई है इस टोल लेजर के अंदर consumption कौन कौन सी है वो मैं आपको बताना चाहिए यहाँ पर वो वो consumption है जो जो issue में आएगा purchase order, purchase, opening stock, grn, material return material requisition material requisition का मतलब होता है जो factory होती है वो एक letter लिखकर देता है store keeper को कि इतना material हमें चाहिए तो material के लिए request की जाती है उसे material requisition कहते हैं तो requisition का मतलब होता है कि इतना issue हो जाएगा तो एक ही आ गया material requisition एक ही आ गया material requisition एक यह आ गया एक यह आ गया जी एक यह आ गया और एक यह आ गया यह हमारे पास requisitions आदे तो हम यहाँ पर दिखाते हैं आराम से के कौन-कौन सी date थी कौन-कौन सा MRN नंबर था material requisition number not यह नंबर requisition और जी यहाँ पर हम लिख देते हैं किती units के बारे में था तो हमारे पास है material requisition नंबर ग्यारा date है इसकी 6th January 2020 6th January होता है मेरा birthday भी तो बहुत अच्छा दिन होता है कितना निकाला 3000 units ओके इसके बाद में है material requisition number 12 और फिर है 13 14 15 and 16 यह इसू है सारे 12 की date क्या है 10th January और 12 की 4500 units इसके बाद में 13 है 15 जैन्वरी को और यह है 2200 फिर है जी मैटेरियल लिक्टिशन 14 24 तारी को और इसका है आप 1500 ओके इसके बाद में है 28 में और 31 में 28 में 4000 और यह 3200 ओके यह हमारे पास आ गया कि जी इतना इतना मंगवाया है अब आप इसमें से बताइए minimum consumption कितनी हो रही है तो minimum consumption मुझे दिख रही है 1500 यह आपके पास minimum आ गया 1500 यूनेट्स एम आर एन 40 मैक्सिमम कंजम्शन चेक करके अब बताइए आप समझ गए है कैसे दूनना है maximum consumption आप लोग खुर ढूंडिये maximum consumption हो गई 4500 यूनेट्स और MRN नंबर 12 average consumption देखे पूरे साल की consumption कितनी है मुझे नहीं पता पूरे साल की consumption पता हो दी तो पूरे साल की consumption जोडता है divided by 365 कर देता है यहां मेरे को maximum minimum पता है 4500 प्लस 1500 divided by 2 तो यह आगया 3000 यूनेट्स यह हमारे पास maximum minimum consumption आगई बढ़िया question हुआ तो जिस बच्चे ने question पहले नहीं किया हुआ वो attempt नहीं कर सकता अगर exam में आ जाता हो कि ऐसे ढूणना है यह उसको पता ही नहीं होगा तो consumption rate हमारे पास आ गया अब हमें निकालना है lead time second working note calculation of lead time lead time आप लोग समझ भी होंगे कैसे निकालना है लेकिए lead time कैसे निकालना है आखिर हमने order कब दिया था और वो receive का हुआ जैसे यह 8 number वाला order 15 तारिक को दिया था और receive का हुआ पांच तारिक को तो order कब दिया और receive का हुआ उसके बीच के दिन ही तो lead time है कि आखे delivery में समय कितना लग रहा है तो यहाँ पर हम mention कर देते हैं इस वाद को lead time का मतलब purchase order date 2 material received date अब हम इसके नीचे calculation करने के लिए इसको दो पार्ट में तोड़ देते हैं एक तरफ लिख देते हैं purchase order और जी यहाँ पर लिख देते हैं goods received या material received इसके दो हिस्से यहाँ पर तोड़ देते हैं एक में number लिख देंगे एक में date लिख देंगे और सामने हमारे पास आजाएगा lead time के आखिर lead time कितना हुआ simple है lead time आजेगे यहाँ पर purchase order number यहाँ पर उसकी date यहाँ पर goods received number और यहाँ पर उसकी date तो बना लीजी आप लोग जी अब देखेगा अराम से सारे purchase order आप check पर दो आठ नमबर नो नमबर जी आरेन आठ नमबर जी आरेन नो नमबर ओके इसके बाद में purchase order नमबर दस इसका जी आरेन दस टोटल तीन है एट नाइन टैन ओके पर्चिज ओर नमबर जी रो एट डेट है 15 दिसमबर 19 जी आरेन है इसका एट नमबर और इसकी डेट है भाई की 5 जन्वरी ओके जी आरेन नमबर और purchase order नमबर सेम होते हैं तो आप purchase order नमबर सिर्फ मेंशन करते तो भी काम चल जाता है 9, 10 सिर्फ 3 ही purchase order है एक 15 दिसमबर को दिया गया दूसरा 30 दिसमबर को दिया गया और जी उसके बाद में तीसरा है साथ जन्वरी को अच्छा ऐसा भी हो सकता है कि कोशन पते क्या करें चला कि आपके साथ जैसे कि यहाँ पर एक purchase order डाल दे 28 तारीक को purchase order 11 ठीक है और उसके आगे कोई information नहीं नहीं तो उसको consider नहीं करेंगे purchase order की date और goods receive दोनों काम होने चाहिए हो सकता है 28 तारीक को आपने कोई purchase order किया है लेकिन अभी तक वो आया नहीं है वो आएगा कब वो फरवरी में आएगा तो अगर कोई purchase order additional होता तो उसे हम यहाँ पर consider नहीं करते हैं goods receive note reference में साथ में होना चाहिए कि कि किस date पर मिला यह पता हो वह यह तो जी आरेन एट जी आरेन नाइन देखो 13 जैन्वरी और जी आरेन टैन देखो 25 जैन्वरी ओके अब डेज कैसे गिनने है देखिए जिस डेट से आपने order दिया है उस डेट को आप गिनेंगे और जिस दिन receive हुआ है उस दिन को नहीं गिनेंगे यानि कोई एक दिन आपको कम खरके चलना है तो जैसे 15 तारीक को दिया है गिनने का तरीका बता था दिसंबर का महीना 31 हो गया अब receive हुआ है पांच को एक दो तीन चार चार तर गिनो अगर आपने पंधा तरीक को कंसीडर किया है तो दूसरा तरीका एक पंधा को कंसीडर मत करो ऐसे गिनो 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 1, 2, 3, 4, 5, 5 जैनवरी तो दो तरीके है या तो जिस डेट पे order हुआ है उस डेट को मत गिनो या फिर जिस डेट पे receive हुआ है उसको मत गिनो दोनो तरफ दिन नहीं किसन सकते हैं तो कैसे भी कर सकते हैं तो हम क्या करते हैं 15 तारीक को गिनना चालो करते हैं 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 23, 27, 28, 29, 30, 31, 1, 2, 3, 4, 5 तो यह होगे 15 और 6, 21 देज होगा है ओके जी अब वो 30 दिसंबर से गिनते हैं 30 को इसकिप करते हैं 31 और 13, 14 देज होगे सीथ है अब वो 7 एर्थ जैन्वरी तो 25 माइनर्स एट यह होगे आपके 17 ग्लेज अब कोई आपसे पूछे 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16, 17, 18, 19, 20, 25, 23, 24, 25, ठीक है हाजी अब आपसे कोई पूछे के बही मिनिममम लीड टाइम कितना है तो आज आओ जी परचाय के लिड़ टाइम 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 के लिड़ी टाइम के लिड़ीर टाइम माक्व्चिम लीड़े टाइम 21 यह पार चंच अव comment है अव्रेज लिए अवैज लिए अवैज लिए हे व्य लिए वारेंग लारेंग भी इन BK 17.5 डे एवरेज पॉइंट में आ सकता है ठीक है तो यह हमारे पास हो गई जी पूरी कैलकुलेशन हमारे पास लीट टाइम आगे कंजम्शन आगे अब आरो एल मैक्सिम इस्टोक मिनिमम इस्टोक आप निकाल सकते हो एक ज़र्वत पड़ी गए आपको आर ओ क्यू रियोडर कॉंटिटी तो रियोडर काईटी के लिए भर वह ज़क देखना कहिं ओर जो अर बॉला सकते है जड़ा कोशन के अंदर पर्चेज ओडर 9, 10,000, फिर पर्चेज ओडर 10, 10,000, इसका मतलब ROQ 10,000 है, हर बार ये 10,000 यूनिट का ओडर देते हैं, अच्छा, अगर आपके पास में अलग-अलग होता ROQ इसमें, तो हम एवरेज निकाल कर करतें फिर, तो ROQ 10,000 यूनिट्स, कैसे पता चला, object, या all order of 10,000 यूनिट्स, ठीक है, यह हमारे working note हो गए, अब question की requirement क्या-क्या है, आजएए, चलते हैं, सबसे पहला था जी, maximum consumption, maximum lead time, तो maximum consumption है, 4500 यूनिट्स, lead time है, 21 days, मजा रहा हुए यह वाले question करने में, बिलकुल अलगे हैं, धून-धून के निकाले, आप लोग के लिए, 94,500 यूनिट, institute धून-धून कर ला रहा है question, ओके, इसके बाद में, हमारे पास दूसरा है, आरोल, 94,500, आरोल क्यों निकाल दिया जी, 10,000 यूनिट्स, माइनस, minimum consumption कितनी थी, 1500 यूनिट्स, और minimum lead time था, 14 days, ओके, 1500 इंटू 14, 11,000 यूनिट्स, यह आगे बाई यह 83,500 यूनिट्स, minimum stock level, 94,500, minus average consumption, 3000 यूनिट्स, or average lead time, 17.5 days, 42,000 यूनिट्स, ओके, तो reorder level आ गया, maximum stock level आ गया, minimum stock level आ गया, अब इसके बाद में कह रहा है, store laser बनानी है, और determine the value of stock on 31st January, वो तो closing जोसका balance है, वो आ जाएगा, store laser, FIFO, LIFO, weighted average, तीम तरीके हैं, question ने खुट बताए हुए, average method से बनानी है, weighted average लगाते हैं, कह रहा है, store laser बनाओ, और 31st January को कितना stock है, वो बताओ, तो store laser बनानी तो हमें आती है, आजाएगे, ये काम तो हम कर सकते हैं, आजी, store laser, question की requirement number, D, store laser, for the month of January 2020 weighted average method, इसकी line ने बनाने में तो expert हो, जल्दी से बना दो, date, receipt, issue, balance, date, receipt, issue, balance, receipt की जगे पे आप purchase भी लिख सकते हैं, issue की जगे पे आप consumption भी लिख सकते हैं, balance, अब तीन तीन पार्ट बन जाएंगे, quantity, rate, value, quantity, units, rate, जो भी होगा, rate का column छोटा बनाईएगा, और units और value का बड़ा, value को सबसे बड़ा होना चाहिए काएगी, क्योंकि value सबसे ज़्याद लिखी जाएगी, okay, अराम अराम से समझ समझ के बनाना मेरे साथ में, वैसे तो आप लोग बहुत ग्यानी हैं, sheet के, लेकिन थोड़ा सा ये grn purchase order, ये चीज़ें आप इससे थोड़े से unavoid हैं, तो इसके लिए आपको पता होना चाहिए, सबसे पहले opening balance, 1st January 20, opening stock, कई लोग opening stock receipt में या issue में या कहीं भी लिख देते हैं, कई लोग mention ही नहीं करते हैं, सिर्फ लिख कर खतम कर देते हैं, opening stock सीधे balance वाले column में आपका आजाएगा, कितना opening stock है जी, ये है आपके पास, opening stock, 3500 unit, 9810 से, 3500 units, 9810 से, अब जी value तो बहुत ज़्यादा हो जाएगी, 9810 into 3500, तो आप thousand में लिख ली जी, 34335, value in thousand, पर value वाले column में ही आएगा सिर्फ, value in, 000, तीन जेरो लगाने हैं तो लगा भी सकते हैं, in 000, in 000, ओके, अब अराम से एक एक शीट देखते हैं, बहुत अराम से समझना, जिस दिन order गया है, उस दिन नहीं, जिस दिन रिसीव हुआ है, उस दिन रिसीट वाले column में आएगा, अच्छा जी, तो ये इससे पहले पर्चेज ओडर दे रखें हैं, इससे कोई लेना देना नहीं है, पांच तारिक को हमें गुट्स रिसीव हुआ, पर्चेज ओडर एट के अगैंस्ट, तो अराम से जाके देखें किती यूनिट रिसीव हुई, दस अजार, पांच तारिक को ही material हमने वापिस किया है, इसी पर्चेज ओडर का, पांच सो यूनिए, तो दस अजार आई हैं, पांच सो चली गई, ये रेट क्या था, 9930 अड़ेई, तो पांच जन्वरी 20, पांच जन्वरी 20 को हमारे पास, 10,000 यूनिट साइई, 9930 के रेट से, 9930 अच्छा, ठीक, डिवाइड वाई बनता हो जाए, 99300, इसमें से कुछ बापिस हो गए, 500 यूनिट वापिस हो गई, ध्यान रखिएगा, इस 10,000 में से वापिस होई है, तो इसी रेट से वापिस होगी, 9930 के रेट से वापिस चली, 9930, 4965, ये वापिस हो गया जी, अब हमारे पास समान कित्ता बचा, मैं बता दू, ये 3500 हैं, और इसमें से 9500, 13,000 यूनिट हमारे पास बचे, वैल्यू कैसे निकालेंगे, बड़ा सिम्पल है, इसे लीजिए, इसे प्लस करिए, और इसे माइनस कर दीजिए, ये पहले से था, ये आ गया, इसमें से इतना चला गया है, 34335 प्लस 9930, माइनस 4965, ये आ गया जी, 128670, तो 128670, अब हमें बेटेड आबरेट रेट निकालने हैं, ध्यान रखेगा, ये 1000 की फिगर में है, इसको सीधे डिवाइड नहीं कर सकते हैं, इसको पहले 1000 से मल्टिप्लाई करिए, अब इसकी वैल्डिव आ गई, तो ये 12 करोर 86 लाग क्या सपास आ जेगी, हाँ, इसको अब डिवाइड कर दीजे 13,000 से, तो ये आ गया, 9897.69, तो इस चड़ी मैट में इसको क्या करा है, राउंड ओफ करके कोश्चन को क्या हुआ है, हम भी राउंड ओफ करके ही वैल्डिव लिख रहा है, 9898, तो अलाउड एड जब बड़ी फिगर्स होती हैं, तो आप राउंड ओफ कर सकते हैं, ओके जी, अब पांच तारीक के बाद देखते हैं, भाई, कब क्या हुआ, लोजी, छे जन्वरी को मैटेरियल इशू हो गया, 3000, मैटेरियल रिक्यूजिशन, फैक्टरी साया होगा हमारे पास, छे तारीक को, हमारे पास इशू हो गया, क्वांटिटी है, 3000, रेट रहेगा, 98, 98, यह हो गया हमारे पास, 29694, 13,000 में से 3000 चला गया, बचल 10,000, वेटेड एवरेज है, रेट 98, 98, 98, 98, मल्टिप्लाई वाई 10,000, डिवाइड वाई 1,000, यह हो गया जी, 98, 9, 8, 0, अगली डेट, 6 तारीक तर पास गया हम, 7 तारीक को, फिर से पर्चे जोड़ा दिया, किसी काम करें, इस्टोर लेजर में नहीं आएगा, दस तारीक को, फिर से मैटेरियल इशू हो, 4500, आज़ेगे, दस तारीक, फिर से मैटेरियल इशू, 4500, 98, 98, 4500 इंटू, 9, 8, 9, 8, 4, 4, 5, 4, 1, 4, 4, 5, 4, 1, का मैटेरियल इशू हो गया, 4500 में से अब बचा, 50, 10,000 में से, 45 चला गए, 5500 बचा, 9, 8, 9, 8, 5, 5, 4, 4, 3, 9, 5, 4, 4, 3, 9, 5, 4, 4, 3, 9, का इस्टोक हमारे पास बची गया, ओके लिए, दस तारीक के बाद आप लोग देखो, कौन सी डेट है, और क्या किया जा रहा है, एक्सपर्ट हैं सभी, इस टोर लेजर बनाने में, मैं राम राम से बनाता हूँ, आप लोग फास्ट वास्ट बनाते हैं, तेहरा तारीक को दो काम हुए है, कुछ गुट्स मिला है, और उसमें से कुछ वापिस हो गया, ठीक है, तो 10,000 आएगा, 400 वापिस हो जाएगा, और ये जो रिसीव हुआ है, ये 9th नंबर ओडर के अगेंच्ट हुआ है, 9th नंबर ओडर था, 9780 के प्राइस से, तो जी 10,000 आया, 400 वापिस हो गया, 13th January, 10,000 आया, 400 वापिस, रेट है, 9780, 9780, 9780, 9, 7, 8, 00, 400, 9, 7, 8, 0, 3912, अब जी 5,500 था, अब एफेक्टिवली 9,600 हो रा गया, 5,500 प्लस 9,600, 15,100 का स्टोक हो गया, वाल्यू इसकी, वाल्यू आईगी जी, दिस, प्लस दिस, माइनस दिस, 5, 4, 4, 3, 9, प्लस, 97800, माइनस 3912, ये वाल्यू आगई, 148, 327, इंटु गंध हो गया, दिवाइद वाई 15, 100, और ये आगया जी, 9, 8, 22.98 है, तो 2, 3, ओके जी, आप पूरी-पूरी वैल्यू भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, पूरी-पूरी अबाउंट करके कर सकते हैं, 13 तारीक का हमारा काम, खतम हो गया, 13 तारीक के बाद, 15th को, गया, उसके बाद में, 24 तो गया, 22 और 1500, आ जा जा जी, 15th को गया, फिर 24 को गया, कितना कितना जा रहा है, 2200, and 1500, 9823, 9823, 216106, तो डॉबल वन कर रहूं, अच्छा जी, और 15, 100 में से माइनस कर दो, 2200, 12,900, रेट 9823 रहेगा, 14823, 327 में से, 21611 चला गया, तो यह आ गया, 126716, आप लोग ऐसे भी कर सकते हो, कि 9823 से 12,900 को मल्टिप्लाई कर दो, यहां सब कुछ round of करके चला जा रहा है, तो कहीं प्लस करके माइनस चल रहा है, आप पूरा पूरा भी बना सकते हो, यह study mat के अंदर का solution है, यह study mat ने पूरा round of करके क्या हुआ है, तो कोई दिक्कत नहीं है, ओके, फिर 1500 आ गया, 9823 के rate से, 14734, ओके, और जी, इस में से 12,900 में से 1500 चला गया, 11,400, rate 9823 ही रहेगा, और आपके पास value हो गई, 11,600, rate 9823, 11,900, rate 9823, ओके, आज़ आप, मैं study mat का poppy based solution कर रहा हूँ बिल्कुल, और आप लोग पूरी figure ले सकते हैं, round of करने में थोड़ा इधर प्लस माइनस कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, पूरे नंबर मिलेगे, 24th January के बाद में हमारे पास आवाता है, पर्चेज ओडर 10 के अगेंश्ट, ये था पर्चेज ओडर 10, 975-0 के rate से 10,000, 975-0 के rate से, तो 97,500, और date है इसकी 25, फिर इसके बाद में 28 है, और 31 है, ओके, ये होगे जी, 21,400 अब, वैल्यो होगी, 111,982 प्लस 97,500, 209,482, 9,788.8, तो 97,89, इसके बाद में इसके बाद में इसू हो रहा है, 4,000 and 3,200, 4,000 and 3,200, 9,789, 9,789, 39,156, 4000 ओर चले गए, तो 17,400, 209,482, minus 39,156, ये होगे, 170,326, rate, 97,89, 3,200, into 97,89, ये होगे, 3,1, 3,2, 4, 800, 3,1, 3,2, 4, 800, तो 5, अब बचा कितना, 17,400, minus 3,200, 14,200, हमारा closing stock बचिया, 97,89 ही rate रहेगा, 14,200, into 97,89, 1, 3, 900, 38, 1, 3, 9, 0, 0, 1, ओके, 1, 3, 900 करके खतम, कर सकते हैं, ये हमारे पास होगे, इस्टोर लेजर, इसके अंदर थोड़ी सी कमी ये है, कि round of करके बनाएगे, इत्ती सारे 00, नहीं लगा सकते थे, तो आप अपने हिसाब से गर पूरा बनाते हैं, तो आपका accurate answer आ जाएगा, हमारे हिसाब से, जो answer इसका बन रहा है, वो आ गिया, इसमें note, study mat में पढ़ा हुआ है, वो लिखा हूँ में, same question आएगा, तो आसानी रहेगी, कि आप भी round of करके करें, क्योंकि इतने 0 लगाना और calculation करने में, time बहुत लगेगा, इसी में इतना time लगेगा, decimal figure, may be ignored, और round of, तो may भी लिखा हूँ आई, यानि आप चाहो, तो round of कर सकते हैं, पूरा निकालोगे, तो पूरा, to the nearest rupee, ओके, अब वो पोशन ने, इसमें कहा था, store later बनाओ, और दूसरा point question ने कहा था, determine the value of stock, as on 31st January, तो 31st January को, आपका stock कितना हैं बता दीजिए, value of, stock at, 31st January, 20, equals to, 14,200 units, at, 9789, per unit, equals to, rupees, 139,001, 000, 1, करोर 39, लेका आपके बास, इस्टोप, available होगा, question की requirement number E, क्या सरी ये इता बड़ा question पूरा आएगा, पूरा भी आ सकता है, और हो सकता है, इसकी कुछ part आजाए, लेकिन आपको, GRN, MRN, इन सब चीजों का, store later में पढ़ना, आगे, value of component used, तो value of component used, निकालना है, बड़ा simple सा है, issue वाले जोड़ लो, value of components, used, components जो used हुए हैं, वो कौन-कौन से हुए हैं, आ जाएगे, material requisition देखिए, कब-कब आपके पास आये था, material return नहीं, requisition, तो 3000 unit ये, 4500 ये, 22, 1500, और ये दुन, ये हमारे पास हैं, जो material requisition notes आये थे, और जो हमने use किए, इनकी value निकालना है, unit push तर तो अभी लिख देते हैं, अब store laser में जाएए, अभी store laser हमने बनाएए, जहाँ जहाँ पर वो issue अता, return वाला नहीं, जैसे ही return वाला, इससे कोई मतलब नहीं, इससे कोई मतलब नहीं, और इनकी value, this one, this one, this one, this one, ये आप लोग जोड़ दीए, this one, this one, value of material use, आपके पास आ जाएगी, तो 29694 प्लस 44541 प्लस 21611 प्लस 14734 प्लस 39156 प्लस 31325 प्लिप्लाइए, आएवाई, यहां आपके पास टोटल वैल्यो आ लेगी, 296944549, 1473439156, 1325, 18106, वन थाओ रहे, यह मेरे पास material consumption की value आ लेगी, एफ, last requirement question की, inventory turnover ratio, inventory turnover ratio आप लोग को formula मालू है, आजाएए, inventory turnover ratio equals to value of material used यहां फिर material consumption divided by average stock value, material used कितना हुआ है, आपके पास, उपर लिखा हुआ है, 18106100, value of average stock, opening stock था, 34335,000, plus closing stock था, 139001000, divided by 2, यह आगे हमारे पास, 2.089, times, ओके, यह हमारे पास, L1, L2, L3, तीन question थे material के लिए text, इनकी practice अच्छे से कर लीजिएगा, अच्छे question में से एक है, इनकी expectation बहुत ही ज़्यादा high है, तो अच्छे से आपके तग्यार करेगा, ओके जी, सभी को टाटा बाई बाई